तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम टक्कर लगाने वाले हैं इंडिया की शान The Great Khali की डब्ल्यू के आने वाले एंड्रे द जेंट से, यानी कि Omos से। जी हाँ दोस्तों, खुद अंडरटेकर ने भी एक कहा है डब्ल्यू में अगर कोई ऐसा बंदा है जो एंड्रे द जेंट के बाद उतना ही तगड़ा है, वो है Omos. दोस्तों Omos ने The Great Khali के स्टूडेंट शैंकी सिंह को तो पूरी तरह से हराया था, लेकिन क्या लगता है आपको, क्या वो Great Khali को भी उसी तरह हरा सकते हैं? तो चलिए दोस्तों देखते हैं असल में The Great Khali और Omos में सच में कौन तगड़ा है। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं उनके बैकग्राउंड के बारे में, जहाँ पे Great Khali ने शुरुआत के दिनों में छोटे से छोटा काम भी किया है, जहाँ पे वो सिक्योरिटी गार्ड थे। उसके बाद उन्होंने बड़े-बड़े काम भी किए हैं, जैसे कि वो असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर थे पंजाब पुलिस के। लेकिन दोस्तों वो किसी स्पोर्ट्स से कनेक्टेड नहीं थे, उनके पास हाइट और वेट की वजह से ही वो रेसलिंग में आए हैं। लेकिन दोस्तों अगर बात करें Omos की, तो वो एक पहले से स्पोर्ट पर्सन है, वो बेसबॉल के गेम में स्टेट लेवल तक भी जाके आए हैं। फिर दोस्तों बात करते हैं इनके बॉडी मेजरमेंट्स की, जिससे पता चलता है कि कौन किससे ज्यादा तगड़ा है। दोस्तों Great Khali की हाइट है seven foot and one inch और जहाँ पे Omos की हाइट है seven foot and three inch. Great Khali का वेट है one five seven K G and Omos का वेट है वन एट वन के जी। फिर दोस्तों Great Khali के बाइसेप्स है 25 इंचेस और Omos के बाइसेप्स है 22 इंचेस। फिर दोस्तों Great Khali की चेस्ट आती है 63 और Omos की आती है 52। Great Khali की वेस्ट साइज है 46 इंचेस और Omos की है 38 इंचेस। यहाँ पे दोस्तों बाइसेप्स और चेस्ट साइज में खली Omos से काफी आगे चले जाते हैं। लेकिन दोस्तों बात करें उनके हाइट और वेट की, तो Omos इस चीज में खली के आगे ही है। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे उनके रेसलिंग मूव्स की, जहाँ पर Great Khali के मूव्स है the claw, choke slam, power bomb, sit out power bomb, power slam, big boot, double handed choke slam और खली चॉप। और Omos के रेसलिंग मूव्स है two handed choke slam, big boot, pendulum back breaker. यहाँ पे दोस्तों रेसलिंग मूव्स में खली Omos से काफी आगे है, क्योंकि उनका रेसलिंग मूव सेट Omos से बहुत बड़ा है और उनके सारे रेसलिंग मूव्स बहुत ही तगड़े हैं। फिर दोस्तों लास्ट में देखेंगे इनकी अचीवमेंट्स उनके एज के हिसाब से, क्योंकि Great Khali की एज है अभी 49 और Omos की है 27। लेकिन दोस्तों Great Khali जब Omos के एज के थे तब उन्होंने भी प्रो रेसलिंग में बहुत कुछ हासिल किया था, जहां पर वो 2002 साल में एनजेपीडब्ल्यू रेसलिंग कंपनी के एक बड़े टूर्नामेंट के विनर रह चुके हैं। इसके बाद 2007 में वो डब्ल्यू डब्ल्यू वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियन बने थे। ये तो बात हुई उनके 30-35 साल के बीच में, लेकिन इसके बाद तो उन्होंने बहुत कुछ हासिल किया है। फिर बात करते Omos के अचीवमेंट्स के बारे में, जहां पर Omos की एज अभी 27 है और उन्होंने अभी तक W W Raw tag team championship जीती है एजे स्टाइल के साथ, और वो 2021 के सर्वाइवर सीरीज के बैटल रॉयल के विनर रह चुके हैं। लेकिन दोस्तों ये achievements W W world heavyweight championship के सामने कुछ भी नहीं है। और दोस्तों Great Khali ने आज तक बड़े-बड़े सुपरस्टार जैसे Big Show, Undertaker, John Cena, Batista, Triple H, Mark Henry और केन जैसे बड़े-बड़े रेसलर्स को भी बुरी तरह से हराया हुआ है। और दोस्तों ऐसे मुकाम तक पहुंचने के लिए Omos को बहुत हार्डवर्क करना पड़ेगा और बहुत आगे भी जाना पड़ेगा। इसीलिए दोस्तों अभी के लिए तो हमारे The Great Khali ही विनर है इस कंपैरिजन के। लेकिन दोस्तों Omos को भी कम समझना गलत रहेगा, क्योंकि आने वाले दिनों में वो भी डब्ल्यू डब्ल्यू के एक जायंट रेसलर बन सकते हैं, क्योंकि वो The Great Khali से दो इंच बड़े हैं और उनका वेट भी 24 केजी ज्यादा है ग्रेट खली से। तो दोस्तों क्या लगता है आपको, अगर एक्चुअल में The Great Khali और Omos की फाइट होती है तो कौन जीतेगा? तो दोस्तों कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, bye bye.